रुक्मिणी नहीं देगी Sumedh को तलाक और मल्हार को इस बात पर आएगा गुस्सा।
Subscribe and hit the bell icon to never miss another update from India Forums.
Serial aankh micholi में आप देख रहे हैं, जब से मल्हार आया है, रुक्मिणी बहुत परेशान है और वो चाहती है कि वो Sumedh को अपने और मल्हार का सच बता दे। वो एक दो बार कोशिश भी कर चुकी है, पर ऐसा कर नहीं पाई। आप देखेंगे Sumedh और मल्हार दोनों रात में बैठकर शराब पीते हैं, अपने दिल की बात एक दूसरे से बोलते हैं और अचानक से मल्हार Sumedh को लेकर उसके कमरे में आता है तो वो देख लेता है कि बेड के नीचे दो अलग बिस्तर है, यानी कि रुक्मिणी और Sumedh के बीच में पति पत्नी जैसा रिश्ता नहीं है। और Sumedh ने खुद अपने मुंह से मल्हार को ये बता भी दिया था कि उन दोनों के बीच में कोई रिश्ता नहीं है। ऐसे में आप देखेंगे कि मल्हार को एक मौका मिल जाएगा और उसे लगेगा कि रुक्मिणी उसकी फिर से हो सकती है और वो कोशिश करेगा दोनों को अलग करने की। रुक्मिणी जाएगी मल्हार के पास उसकी चाय की शॉप पर उसे सच बताने, लेकिन यहाँ मल्हार उसे सॉरी बोलता है और अपना सच बताता है कि वो इस घर का नाजायज़ बेटा है। उसके पिता ने माँ के साथ जो गलत किया उसी का खामियाजा है कि माँ उसे पसंद नहीं करती, लेकिन इसीलिए वो अपनी हर चीज़ में माँ को आगे रखता है। Sumedh का बर्ताव, Sumedh का परिवार के लिए प्यार और समर्पण देखकर रुक्मिणी का दिल पिघल जाता है और वो निर्णय लेती है कि इतने अच्छे इंसान का दिल नहीं तोड़ेगी, इस परिवार को नहीं तोड़ेगी। और आप देखेंगे उधर मल्हार रुक्मिणी और Sumedh के डिवोर्स का पेपर बनवा कर ले आएगा, रुक्मिणी को साइन करने को कहेगा, लेकिन रुक्मिणी इस पेपर पर साइन करने से मना कर देगी। Sumedh के सामने आ जाएगा ये डिवोर्स पेपर, Sumedh पूछेगा रुक्मिणी से सारा सच और फाइनली रुक्मिणी बताएगी सारा सच Sumedh को, लेकिन वो Sumedh को डिवोर्स नहीं देगी।